पर अपराधियों की गिध्ध की तरह नजर है यह साथ में जाती के अपराधियों और मजब करने अपराधियों को ले करएं आपराधी को कास्ट करती हैं और अपराधियों को कास्ट सिस्टम अस्थापित कर देती है और बाद में अपराधी नेतां के लिए आईकॉन बन जाता है को फॉन ऐसा नेता है जो बहुघर अपराधियों के चुनव लर्वाता है लड़ता है कोई ऐसा हमको नाम बता दिए प्रोटेक्ट अपराधी Edma kommt वो प्रोटेक्ट कौन करता है कास्ट का हीरो हो जाता है अपरादिर और फिर नेता उसको स्विकार कर लेता है इसके साथ ही पपुयादों ने मुझदफरपुर आईजी और मुख्यमंत्री के सचीव से बात कर मामले में तुरंत कर्रवाई का आगरह किया और किंद्रिय मंत्री पश्वपति पारस और नित्यानंद राई पर जमकर हमला बोला और कहा कि ऐसे निताओं को हाजीपूर में घुसने नहीं देना चाहिए मैं बार-बार कहता हूं कि नालंदा हाजीपूर अपटना जमीन बालू सराव अनमाफ्याओं का सेल्टर हाउस बन गया है पूरी पुलीस माकामा उपर से निचे तर आगे में जमीन माफ्याओं से पैसे वसुलेंगे ठाना के पीछे सराव माफ्याओं से पैसे वसुलेंगे और गारी में बैठा के बालू माफ्या से पैसे वसुलेंगे कोई सब्ता नहीं है जहां छे से आठ हत्या नहीं होती होगी हाजीपूर में पपू यादो ने साफ कहा कि वेवसाई हैं अर्थवेवस्था की रीड है जब वेवसाई ही नहीं बचेंगे तो कैसे होगा उधर पपू यादो के मौके पर पहुँचने और शोका कुल परिवार से मिलने के बाद पुलिस प्रशासन पर भी दभाव बढ़ा है और पेड़ित परिवार की नाय के लिए उम्मिज जगी है अनिल कुमार वैशाली